आपने देखा होगा कि लोहे के धातू में जंग लगती है, वहीं तामबे के धातू की चमक कम हो जाती है, तो ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे का कारण क्या है? जब हम किसी धातू की वस्तू को खुली हवा में रखते हैं, तो वह जल्दी से खराब होने लगती है, हवा में ओक्सिजन, कारबन डियोकसाइड, सल्फर एसिड आदी होते हैं, जिसके साथ प्रतिक्रिया से धातू पर एक परत जम जाती है, परत के कारण धातू की मूल चमक फीकी पड़ जाती है, जिसे धातू का कोरोजन कहते है, हवा में ओक्सिजन लोहे के साथ प्रतिक्रिया करके, एक ब्राउन डियोकसाइड के साथ प्रतिक्रिया करके, तो इसे लोहे का ख्षारन कहते है, या लोहे का काट लगना कहते है, या लोहे में जंग लगना कहते है, तांबे के सीके बरतन आदी में अवा में रहे कार्बन डियोकसाइट के साथ प्रतिक्रिया करके तांबे पर कोपर कार्बोनेट की एक परत जम जाती है तो इस तांबे का रंग और चमक कम हो जाती है जिसे कोपर का कोरोजन कहते है तो इस तरह धातु की वस्तु को लंबे समय तक हवा में रखने से खराब होने लगती है वीडियो जहनकारी से भरपूर लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिजिए शेर कर दिजिए और कोमेट के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजिए जए एंट मादरां